चारा गुटाले में सजा याफता लालू प्रसाद यादव का दर्द छलक पड़ा है खराब सुआस्त के आधार पर लालू की जमानत याचिका को सुप्रीम कोट ने खारिज कर दिया लोगसबा चुनाव में खुद को ना पाकर लालू यादव का मन उदास हो गया और उन्होंने चिठी लिखकर बिहारवासियों से अपने मन की बात कह डाली लालू ने ट्वीटर पर लिखा जवालीस वर्सों में पहला चुनाव है जिसमें आपके बीच नहीं हूँ चुनावी उत्सब में आप सबों के दर्शन नहीं होने का अफसोस है आपकी कमी खल रही है इसलिए जेल से ही आप सबों के नाम पत्र लिख रहा हूँ आशा है आप इसे पढ़िएगा एवम लोक तंतर और सामविधान को बचाईएगा जै हिंद जै भारत आईए अब आपको लालू की पूरी चिठी बढ़ाते हैं मेरे प्यारे बिहारवासियों आप सबों को प्रणाम नमशकार सलाम इस वक्त जब बिहार एक नई गाता लिखने जा रहा है लोक तंतर का उत्सव चल रहा है यहां राची के अस्पताल में अकेले में बैठ कर सोच रहा हूँ कि क्या विधवन्सकारी शक्तियां मुझे इस तरह कैद करा के बिहार में फिर किसी सड्यंत्र की पठकता लिखने में सफल हो पाएंगी मेरे रहते मेरे बिहार वासियों के साथ मैं फिर से धोखा नहीं होने दूँगा मैं कैद में हूँ लेकिन मेरे विचार नहीं अपने विचारों को आप से साजा कर रहा हूँ क्योंकि एक दूसरे से विचारों को साजा करके ही हम इन बाटने वाली ताकतों से लड़ सकते हैं राची के अस्पताल में अभी शाम में अकेले बैठकर आप लोग उसे बात करने का मन हुआ जैसा कि आप सब जानते हैं कि लोगसबा चुनाओं का बिगुल बच चुका है देश में बहुत बार चुनाओं हुआ है पर इस बार का चुनाओं पहले जैसा चुनाओं नहीं है इस बार के चुनाओं में सब कुछ दाओं पर है देश, समाज, लालू यनि आपका बराबरी से सिर उठा कर चलने का जजबा देने वाला और आपके हक और आपके इज़त और गरीमा सब दाओं पर है लड़ाई आरवार की है मेरे गले में सरकार और चालबाजों का फंदा कसा हुआ है उम्रे के साथ शरीर साथ नहीं दे पा रहा पर आन और आपरू की लड़ाई में लालू की ललकार हमेशा रहेगी ये ललकार हमारे सिपाईयों के दम पर है जो हार में, जीत में, हर हाल में मैदान में ढटने वाला रहा है पीट दिखा कर भागने वाला नहीं है जिसे गांदी जी ललकार कर अंग्रेजों भारत छोड़ो कहने के बाद करो या मरो का नारा दिया करते थे वैसे ही लड़ाई देश तोड़ने वाले लोगों के खिलाफ है समविधान में दिये हक की हिफाज़त की लड़ाई है आरक्षन और समविधान विरोधी नरेंद्र मोधी को ख़देडने की लड़ाई में करो या मरो की जरूरत है हर आदमी को लालु यादव बनना होगा उसकी तरह डटना होगा लालु यादव की तरह लड़ना होगा सामने चाहे कितनी भी मुश्किल हो डर और धमकी हो लालच हो, खत्रा हो, डट कर लड़ना होगा और गरीब गुर्बों की मान प्रतिष्ठा बचानी होगी। आप सब अकबार और टीवी के माधियम से जानते ही हैं कि किस प्रकार नरेंद्र मोदी की सरकार ने आख के आरक्षन को खत्म करने की कोशिश की है। किस प्रकार हमारे रोहित वेमुला जैसे दलित पेटे को परताडित कर आत्मात्या करने को मजबूर किया गया। किस प्रकार दलित उत्पिडन को बढ़ावा दिया गया। और किस प्रकार दलीतों और अनुसुचित चाती पर उत्पिडन की कानून को कमजोर करने की कोशिश की गई। आप दलीत भूजन साथ ही अगर पूरी गोलबंदी से सड़क पर कोहराम नहीं मचाते तो आप दलीत भूजन के आरक्षन और आपके अधिकारों को मोदी की सरकार ने स्वाप्त करने का बीड़ा उठा लिया था। मैं बिमार और परेशान रहकर भी लगातार नजर बनाए हुए था। आपको बस यह याद रखना है कि गुरु बोलबलकर के चेले लोग आप दलीत भूजनों को मिटाने की हर संभव कोशिश करेंगे। जागते रहना है और बाबा साब और मातमा फूले कालख जगाते हुए इन्हें दिली से खदेड देना है। इस सरकार नोटंकी सरकार है। कभी देश खत्रे में, कभी हिंदू खत्रे में, कभी अर्थववस्ता खत्रे में। इन सब के नाम पर लोगों को गुलाम बना के रखना चाहती है। आप दलित बहुजन को कहा जाता है कि कुछ सोचो मत, सिर्फ गुलाम की तरह हमारा हुकुम बजाओ। आप क्या खाईएगा, क्या पहनिएगा, यह दोस्त है, सब सहब तै करेंगे। लालू के रहते कोई जाली बाज इधर झाकने का हिमत भी नहीं करता था। परी सरकार मुह में राम बगल में छुरी वाली सरकार है। निशाचर लोगों की सरकार है। रात में जब आप सोई रहते हैं तो यह हमला करता है। और आपकी मती फेर कर आपको अपने ही किलाफ का जाने वाली सरकार है जाने कौन लकडी सुगा देते हैं कि भाई की तरह कंदे से कंदा मिलाकर लड़ने वाला आदमी आपका खून पीने के लिए तैयार हो जाता है हमको भी अपना माया जाल में लपेट कर तोड़ने की जी तोड़ कोशिश किया ये लोग लेकिन जाल डाल कर भी काबू नहीं कर पा रहें पीछे से किसे सिखंडी के कंदे पर बंदूख रखके हमले किये जा रहे हैं बार बार जेल में रखकर ही मद्ट तोड़ने की कोशिश हो रही है लाख तरे की बिमारी और कानून के फंदे के बाद भी लालू का हिम्मत नहीं तोड़ पा रहे और ना ही उसकी सिपाईयों का होसला अगर मेरा पूरा परिवार और समस्त रास्ट ये जंता दल फिर भी मैदान में डटा हुआ है तो आप दलित बहुजन सात्यों की ताकत इसकी सबसे बड़ी वज़े है देश शमाज की मान मर्यादा और एका के लिए भले गुरु गोविन सिंग के बच्चे की तरह दिवार में चन्वा दिया जाए पर ये जंग जारी रहेगी देश शमीधान की बाग तो हमारे सब लोग आपको बता ही रहे है पर उससे ज्यादा जो ज़रूरी बात है कि अगर ये दलित बहुजन विरोधी लोग दोबारा हेर फेर से वापस आ गए तो देश में आपकी हैसियत क्या रहेगी ये आपके उठने बैठने से लेकर आपकी पैचान को फिर से 30-35 साल पुरानी स्थिती में धकेलना चाहेंगे आपका मान मर्यादा के साथ रहना और बिना भै अपनी बात रखना इनको फूटी आँख नहीं सुहता आपने कुदाल फावडा और गैंती छोड़ कर कलम फगड़ना शुरू किया ये उन्हें हजम नहीं हो रहा ये फिर से आपको अपने ढोर जराने और खेट पर सर चुका कर जी मालिक कहने वाले बंद्वा मजदूर के रूप में देखना चाहते हैं आप पठना और दिल्ली की सत्ता में और देश के संसाधनों में आबादी के अधार पर अपने हिस्सेदारी मानते हैं ये इन्हें परेशान कर देता है इसलिए इस बार वाला चुनाव सरकार और गदार दोनों को पहचानने का है अगर चूक गए तो हमेशा के लिए चूक जाईएगा हमारे गरीब गुर्बा लोग जो मंडल जी, कुश्वाहा जी, यादव जी, बिंद जी, सहनी जी, पासवान जी, माजी जी या राम जी कहाने लगे थे वो फिर से अशोबनिय जाती सूचक नामों से पुकारे जाएंगे इस बार दुश्मन आपकी ताकत को तोल रहा है कभी बिना दस्तावेज और सर्वेक्षन के सवरनों को आरक्षन देके कभी रोस्टर सिस्टम को बदल के या फिर अनुसूचित जाती या जन जाती पर उत्पीडन के कानून को कमजोर करके कोई सोटा भांज रहा है तो कोई राम जी को भांज रहा है लेकिन याद रखना मेरे साथियों आपके लाल लालू का होसला बहुत मजबूत है उससे भी मजबूत है उसके सिपाही जो कभी नहीं तूटेगा और कभी नहीं फूटेगा लालच का, धर्म का, धमकी का सब लाठी फेल हो जाएगा इमायवी सरकार आपको दिखाती कुछ है और करती कुछ है बोलती है कि देश खत्रे में हैं हम अत्यार खरीद रहे हैं और आपका पोकेट से पैसा निकाल कर ये अपना यार दोस्त को दे के कहती है कि अराम से विदेश निकल जाओ और मोज करो हम आये तो हमको भी मोज कराओ इस समय दोस्त और दुश्मन दोनों को पैचानने की घड़ी है साथ में जुटके और जोड के लड़ने की घड़ी है राजद की सिपाहियों और दलित भुजन साथियों गटबंदन में कई दल है इसलिए सीट वटवारे में सबका ध्यान रखना पड़ा हमारे कई नेता और कार्यकरता जिने टिकट नहीं मिला है उन सबसे अपील करते हैं कि सब मिलकर सब कुछ भुलाकर दलित भुजन समाज कारक्षन और सम्विधान बचा लेजिए देश को खेट समझे और जानिये कि अगर अपना समाज खेट बचा लेगा तो फसल फिर लगेगी और बराबरी से सब दलित भुजन की भागिदारी होगी मन तो बहुत कुछ कहने का है लेकिन अब रखते हैं फिर लिखोंगा बस एक बार और हाथ जोड़कर अपने दलित भुजन साथियों से आगरह है कि एकता कायम रखिए शंगर्ष कीजिए दलि के तक्त पर वंचित समाज के लोगों का कबजा जरूरी है प्रणाम आपका अपना लालू प्रसाद आप देख रहे हैं दशूद्र भुजन समाज से जोड़ी तमाम खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब करे हमारा चैनल बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि हमारे नए वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुच सके